नमस्कार, आप देख रहे हैं दी कंटाप और मैं हूं आपके साथ जानिसार खान। दोस्तों, Owaisi की पार्टी लगातार मेहनत कर रही है, चाहे वो कोई भी राज्य में चुनाव हो, कहीं भी चुनाव हो, लोकल बॉडीज़ के चुनाव हो, विधानसभा के चुनाव हो या लोकसभा के चुनाव होने वाले हों, तमाम राज्यों में अपना जी तोड़ मेहनत कर रही है और Owaisi भी लगातार रैलियां कर रहे हैं और मेहनत कर रहे हैं, जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं Owaisi भी। अभी आपने पांच राज्यों में होने वाले चुनाव में और ख़ास करके उत्तर प्रदेश में आपने Owaisi का प्रदर्शन, Owaisi की पार्टी का प्रदर्शन देखा, लेकिन अब होने वाले जो चुनाव हैं आगे, चाहे वो गुजरात इलेक्शन हो या Maharashtra में लोकल बॉडीज़ के चुनाव हो या होने वाले लोकसभा चुनाव हो, उनमें अब देखा जा रहा है कि Maharashtra में अभी सियासत में Owaisi की पार्टी हलचल पैदा कर दे रही है। उनके नेता हो, उनके बयान हो या Owaisi का बयान हो या गठबंधन को लेकर कही गई नेताओं के द्वारा बयान हो, उनको लेकर सियासत में हलचल पैदा हो जा रही है। अभी हमने आपको बताया था कुछ दिन पहले कि Maharashtra में जो औरंगाबाद से सांसद हैं एमआईएम के Imtiaz Jaleel, उन्होंने अभी कुछ दिन पहले एनसीपी नेता से मुलाकात कर जो बयान दिए थे और कहे थे कि हम गठबंधन करने के लिए तैयार हैं, क्योंकि एमआईएम पर बी टीम होने का आरोप लग रहा था। तो उन्होंने कहा कि हम क्यों ना गठबंधन करके एमआईएम पर से इस आरोप को खारिज ही कर देते हैं। तो Maharashtra में कहीं ना कहीं हलचल पैदा है एमआईएम को लेकर के। और एक बार फिर अब जो खबर आई है वो ये है कि Imtiaz Jaleel जो हैं, जैसा कि मैंने बताया आपको कि सांसद हैं, उन्होंने एक और बयान देकर फिर से सियासत में हलचल पैदा कर दी है। उन्होंने कहा है, शिवसेना के नेता पर कहा है, उन्होंने कहा कि हमारा जो जीत का, जो लोकसभा में जीत जो हमारी हुई थी उसमें अहम भूमिका थी शिवसेना के जो नेता हैं Abdul Sattar की, उनकी तारीफ करते हुए उन्होंने कहा कि इनकी अहम भूमिका थी और इन्होंने एक बड़ी भूमिका निभाई थी हमारे जीत में। अब इस बयान पर फिर से एक बार सियासत शुरू हुई है और खबर आ रही है, लेकिन हम आपको बता दें कि Abdul Sattar हैं कौन। Abdul Sattar पहले कांग्रेस में थे, कांग्रेस के नेता थे। उन्होंने 2009 में विधानसभा चुनाव से पहले शिवसेना ज्वाइन कर लिया और शिवसेना में आ गए। उसके बाद से जहां लोकसभा का चुनाव हुआ Maharashtra में, तो इस तरीके का बयान अब Imtiaz Jaleel के द्वारा दिया गया है और तारीफ़ें की गई हैं। तब से सियासत में हलचल पैदा हो गई है और तमाम तरह की अटकलें लगाई जा रही हैं, क्योंकि चुनाव होने वाले हैं Maharashtra में भी। वहीं आपको बता दें कि Abdul Sattar के साथ मंच साझा करते हुए एक पब्लिक मीटिंग में Imtiaz Jaleel ने कहा कि सत्तार मेरे बड़े भाई की तरह हैं, वह किंग मेकर हैं और अपनी मर्जी से किसी को भी राजनीतिक लिफ्ट दे सकते हैं। औरंगाबाद के वाजपुरा तालुका में शनिवार को एक प्रोग्राम था जिसमें उन्होंने ये बात कही थी और उन्होंने ये भी कहा Imtiaz Jaleel ने कि ये Abdul Sattar किसी को भी नीचे गिरा सकते हैं, किंग मेकर हैं, और तारीफ की उन्होंने अपने बयान के जरिए शिवसेना के नेता को। उसके बाद से तमाम तरह की अटकलें लगाई जा रही हैं क्योंकि एमआईएम कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ रणनीति Maharashtra में चल रही है, भीतर खाने कुछ ना कुछ रणनीति तय किए जा रहे हैं। वहीं शिवसेना के एक जो नेता थे उन्होंने आपको टाइम्स ऑफ इंडिया में छपा है जो जिन्होंने कहा है कि हमारा नाम ना छापते हुए उन्होंने कहा कि एमआईएम जो है एक एजेंडा तय कर रही है और अपना नाम ना छापने के शर्त पर उन्होंने ये कहा। उन्होंने कहा कि एमआईएम का Imtiaz Jaleel का ये कहना एक छुपा हुआ एजेंडा है। आगे उन्होंने ये भी कहा कि प्रशंसा जो है दिल से नहीं है बल्कि स्थानीय सेना इकाई के भीतर दरार पैदा करने की है। आपको बता दें कि अब इसके बाद ऐसा माना जा रहा है कि शिवसेना के जो नेता हैं Abdul Sattar, बड़े नेता हैं, उन्हें हो सकता है क्या वो एमआईएम ज्वाइन कर ले अब, क्योंकि कहीं ना कहीं एमआईएम पार्टी पिछले कई दिनों से Maharashtra में रणनीति तय कर रही है और एक खबर हलचल पैदा कर दे रही है। एमआईएम पार्टी की खबर हलचल पैदा कर दे रही है। तो अब कहीं ना कहीं अब लोगों के द्वारा भी कहा जा रहा है कि ये सवाल उठने लगे हैं कि क्या अब Abdul Sattar एमआईएम में शामिल हो जाएंगे, क्या एमआईएम पार्टी Maharashtra में कुछ बड़ा करने वाली है, क्योंकि चुनाव में अब एमआईएम पार्टी भी समझ गई है कि किस तरीके से हमें रणनीति तय करने हैं। और लोगों के द्वारा भी इस बयान के बाद कहा जा रहा है कि शिवसेना में फूट डालने के लिए, शिवसेना में फूट डालकर इनके पार्टी के नेता को अपने खेमे में लाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं जनता में एक संदेश दिया जाता है, कहीं ना कहीं बड़े लीडर एक पार्टी से दूसरे पार्टी में आते हैं। तो अब तमाम तरह की अटकलें लगाई जा रही हैं कि अंदर खेमे में क्या चल रही है, आखिर इन दोनों के बीच क्या खिचड़ी पक रही है, क्योंकि जब एक नेता दूसरे नेता की तारीफ करते हैं और खासकर चुनाव के टाइम, तो ऐसा आकलन किया जाता है कि हो सकता है कि ये पलटी मार दें। तो क्या कुछ एमआईएम चुनाव में बड़ा करने जा रही है, क्योंकि जिस तरीके से अभी हाल फिलहाल में शिवसेना और एनसीपी के गठबंधन में शामिल होने के लिए Imtiaz Jaleel ने बयान दिए थे, उसको लेकर अब ये सारा कुछ मामला देखा जा रहा है कि क्या एमआईएम शिवसेना में शामिल होगी या उनके नेता इधर आएंगे। वहीं इन सब पर आपकी क्या राय है, क्या ये जो कुछ हो रहा है इसमें एमआईएम पार्टी सफल हो पाएगी करने में? आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। और अगर ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।